और आज में पाउने 6 बज़े उठा और उठने के बाद मुझे मामी ने दिया मोरंबा सब्जी और रोटी खाने के लिए और यहां पर मैं खुद को देख रहा हूँ क्योंकि मैं नहाया नहीं था और देखने के बाद मुझे मालूम बड़ा कि मैं अच्छा दिख रहा हूँ इसलिए फिर मामा और में निकल गए बीच पे तो बीच जादा दूरी पर नहीं है सिर्फ एक मिनिट का रास्ता है बीच पे जा रहे थे क्योंकि अपना वहाँ शैक है तो सामने ही है अपना शैक तो चलो शैक पे जाके करते हैं शैक का सेट अप और वो है आजूबा का शैक पे आने के बाद पहले तो अपने को संद बात बेड के उपर बेड बीच आना पड़ता है तो मैं यहां एक एक करके सब संद बेड के यहां बेड डाल रहा हूं सो वेट सेट करने के बाद हम लोग को बेट को सजाना भी पड़ता है इसलिए हम लोग यहां पर हाई कॉलिटी का टॉवेल यूज कर रहा है सुबह सुबह उठके खाना खाके बाइक चले के बीच पर आने के बाद ये सब काम करने के लिए कुछ अलगी मज़ा आ रहा था मेरे को I don't know वाई बट आ रहा था मज़ा तो ये है अपने फाइनल रिजल्ट्स तो ये सब होने के बाद मेरे भाई ने मुझे मस्त फ्रेश लाइम सोडा बना के दिया था जो पीने के बाद बहुत ही मज़ा आया मुझे फ्रेश लाइम सोडा पीने के बाद मेरे मामा मुझे लिखे गए केरी का केव देखने के लिए विच इस वन ओफ फेमस अट्रैक्शन ओवर ये केरी केव तो अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और नेक्स वीडियो में में पूरी जानकारी देने वाला हूँ के बारे में और यहाँ पे हमने फिशिंग नेट डाला था समंदर पे जहाँ पे हम लोग ने बहुत सारे मचलिया पकड़ी है तो ये भी में इंक्लूड करने आप नेक्स वीडियो में तो जरूर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को अ जहाँ पे हम लोग संबेड पे बैठके खाके मज़ा लेने वाले हैं खाना खाने के बाद मैंने सोचा क्यूं ना समंदर का मज़ा लिया जाए इसलिए मैं गया स्विमिंग करने के लिए समंदर के अंदर तो देखते देखते हो गई शाम भाई लोग और फिर शाम के बाद रात को हम लोग ने बहुत मज़ा किया मज़ा करने के बाद हम लोग ने खाना खाया और फिर चले गए नाटक देखने बादो पुंधर आदेखने, धेवल्या घंडर शाकाल जय एमाणद तेखने, धेवल्या तेखने पांड रंग पांड तब चरणांची घड़ो नित्य सेवा तब चरणांची घड़ो नित्य सेवा पांड रंग पांड तब चरणांची घड़ो नित्य सेवा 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 तब चरणांची घड़ो नित्य सेवा